दोस्तों, लंच हो या फिर डिनर हो, खाने में अगर aloo paratha एंड रायता मिल जाए तो खाने का मज़ा ही आ जाए। इसलिए आज हम पालक को यूज़ करके aloo paratha बनाएंगे, जो कि टेस्टी भी बनेगा एंड खाने में हेल्दी भी लगेगा। एंड साथ में हम बनाने वाले हैं Instant beetroot raita, जो कि नॉर्मल रायता से कई गुना अलग है एंड डिफरेंटली डिलीशियस है। सो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। सो अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए एंड बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे हमारी सभी ऐसी टेस्टी रेसिपीज़ आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना very tasty and differently delicious palak paratha and beetroot raita. तो सबसे पहले यहाँ पे हमने ली है वेरी फ्रेश पालक, जो कि हमने इसे अच्छे से वॉश कर ली है। अब इसे फटाफट बिल्कुल इस तरह कट कर लेंगे। अब एक पतीले में हम ले लेंगे 1 ग्लास ऑफ वाटर एंड उसमें हम डालेंगे 1 पिंच ऑफ सोडा, जिससे पालक का कलर वैसे का वैसे फ्रेश रहेगा। अब हम कट की हुई पालक को पतीले में डाल देंगे एंड 1 से 2 उबाल आने देंगे। अब उबाल आ गया है। अब हम पालक को छलनी में लेके छान लेंगे एंड सारा पानी निकाल लेंगे। अब इस पे डालेंगे हम थोड़ा ठंडा पानी, जिससे हमारी पालक थोड़ी ठंडी हो जाएगी एंड जो अंदर की कुकिंग प्रोसेस है वो भी बंद हो जाएगी। अब इसे हम ग्राइंडर में डाल के इसकी फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे half cup of water and वापस ग्राइंड कर लेंगे। अब हमारी पालक की प्यूरी बिल्कुल रेडी है। अब हम पराठा का स्टफिंग बनाएंगे। उसके सबसे पहले हम पुदीना को अच्छे से कट कर लेंगे, बिल्कुल इस तरह। साथ में हम थोड़े धनिया को भी कट कर लेंगे। एंड अब देख सकते हो हमने यहाँ पे 4 to 5 boiled potatoes लिए हैं। अब एक पैन में हम ले लेंगे 2 टेबलस्पून ऑयल एंड उसमें हम ऐड करेंगे 2 टीस्पून जीरा एंड थोड़ा ब्राउन होने देंगे। अब हम डालेंगे ग्रीन मिर्ची की पेस्ट, then डालेंगे 1 टीस्पून हल्दी पाउडर। अब डालेंगे कट किया हुआ 1 बाउल पुदीना एंड हाफ बाउल धनिया। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम डालेंगे 2 टीस्पून गरम मसाला, 2 टीस्पून चाट मसाला एंड 2 टीस्पून सॉल्ट। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने 4 to 5 potatoes boil करके रखे हुए हैं एंड अब इसे क्रश करके पैन में डाल देंगे।
अब हम इसे अच्छे से पैन में मिक्स कर लेंगे। सो now हमारा मसाला रेडी है। अब हम पराठा बनाने के लिए डो तैयार कर लेंगे। उसके लिए एक बाउल में हम लेंगे 2 cup wheat flour, half cup maida that is all purpose flour, स्वाद अनुसार नमक एंड 2 टेबलस्पून ऑयल। अब थोड़ा थोड़ा करके पालक प्यूरी डालते जाएंगे एंड हमारा डो तैयार करते जाएंगे। हमें हमारा डो ये पालक प्यूरी से ही तैयार करना है, हम पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। दोस्तों, हमारे पराठा का डो ना ज़्यादा थिक होना चाहिए या ना ज़्यादा नरम। अब थोड़ा ऑयल डाल के आटा को वापस मसल लेंगे। अब हमारा डो बिल्कुल तैयार है। अब सबसे पहले डो की लोइयाँ बना के उसे इस तरह बेल लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे हमारा तैयार किया हुआ आलू पुदीना का स्टफिंग एंड इसे इस तरह पैक करके वापस बेल लेंगे। अब हमारा पराठा पैन में जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा ऑयल एंड 2 से 3 बार पलटा देंगे। अब हमारा टेस्टी पराठा बिल्कुल तैयार है। अब हम हमारा very tasty instant beetroot raita बनाएंगे। रायता के लिए एक बाउल में हम ले लेंगे दही, उसमें डालेंगे 1 teaspoon salt, 1 teaspoon zero powder, 1 teaspoon chilli powder and इसे मिक्स कर लेंगे। अब सबसे लास्ट में हम डालेंगे ग्रेटेड बीटरूट। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
दोस्तों, main part about this raita is कि इसका कलर का शेड भी एकदम डिफरेंट एंड ब्यूटीफुल है एंड खाने में भी नॉर्मल रायता से इसका टेस्ट कई गुना अलग एंड डिलीशियस है।
अब हम इसे मिंट लीव से गार्निश कर देंगे। अब हमारा रायता एंड पराठा दोनों खाने के लिए रेडी है। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व करेंगे एंड टेस्ट करेंगे। आप भी tasty and healthy palak paratha and beetroot raita अपने फैमिली एंड रिलेटिव्स को ज़रूर खिलाइए। एंड ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलेंगे एक ऐसी ही नई टेस्टी एंड हेल्दी रेसिपी के साथ। Till the time, try it, have it and enjoy.